Hello everybody, welcome to coding scenes. आज के वीडियो में हम बात करने वाले React Memo के बारे में। और React Memo के बारे में क्यों बात करना पड़ रहा है, क्योंकि हमें अगर आपको याद होगा पुराने इससे पहले वाले वीडियो में जो हम प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, अपने पास कैसा था, ऐप जेएस था, ऐप जेएस के अंदर चाइल्ड कंपोनेंट थी, चाइल्ड कंपोनेंट के अंदर ग्रैंड चाइल्ड कंपोनेंट थी, यानी कि ये नेस्टेड था, है ना। तो अगर मैं, आप देख सकते हो हर जगह मैंने कंसोल लॉक किया था, ऐप के अंदर, चाइल्ड के अंदर और इसके अंदर जो चाइल्ड यूज़ हो रही है उसके अंदर भी। आप देख सकते हो कि इवन दो ऐप जेएस के अंदर मैं child is shown false pass कर रहा हूँ हमेशा के लिए, यानी कि चाइल्ड कोई चेंज नहीं कर रहा है, राइट। ऐप कंपोनेंट चाइल्ड को चेंज नहीं कर रहा बार बार, सिर्फ जो है वही पास कर रहा है। फिर भी ये कंपोनेंट री रेंडर सॉरी री रन होता है, राइट। इसके साथ ग्रैंड चाइल्ड भी री बार बार रन होता है, राइट, यानी रीवोल्यूट होता है। इससे क्या होता है कि ये फंक्शन है, अब इतनी बार यहाँ तो दो तीन कंपोनेंट है तो चल जाता है, लेकिन मल्टीपल कंपोनेंट्स है तो कितनी बार चलेगी, राइट। बड़ी एप्लीकेशन में अगर ऐसे आपने नेस्टेड किया तो फिर तो एप्लीकेशन की परफॉर्मेंस डाउन हो जाएगी, राइट। कि अगर मान लीजिए ब्रांच है, यहाँ से एक ब्रांच निकली, इसके भी चाइल्ड कंपोनेंट है, इसके अंदर भी चाइल्ड कंपोनेंट है, इसके भी चाइल्ड कंपोनेंट है, इसके भी, और यहाँ पे अगर बटन क्लिक हो रही है तो आप देख रहे हो कि करंट यहाँ से यहाँ से यहाँ तक चल के यहाँ तक चला जा रहा है, यानी कि जितने बार भी करोगे पूरा ब्रांच का जो भी स्टीम है या फिर ये ब्रांच है सब हिलने लगता है, राइट। तो क्यों ना हम थोड़ा इसको कट आउट कर दें, या फिर मतलब एग्जैक्टली डिस्कनेक्ट नहीं करना, लेकिन हाँ हम नहीं चाहते कि ऐसा कुछ करे, मतलब ऐसा कुछ हो, यानी कि चाइल्ड कंपोनेंट अगर ऐप कंपोनेंट जो है चाइल्ड को बार बार परेशान नहीं कर रहा तो चाइल्ड कंपोनेंट बार बार रन नहीं होना चाहिए, इवन दो ऐप चाइल्ड का जो चाइल्ड है एप्लीकेशन ऐप के अंदर यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे सिंपली रिएक्ट इंपोर्ट कर चुके हैं। यहाँ पे मैं क्या यूज़ करूँगा, चाइल्ड के अंदर जाऊँगा, मुझे किसको रोकना है, चाइल्ड को रोकना है, तो मैं चाइल्ड के अंदर जाऊँगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, रिएक्ट डॉट मेमो, ठीक है। और यहाँ पे इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, रिएक्ट पहले इंपोर्ट करनी पड़ेगी, तो मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ, इंपोर्ट रिएक्ट, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, रिएक्ट डॉट रिएक्ट के ऊपर मैं मेमो करूँगा और चाइल्ड को रैप कर दूँगा इस कंपोनेंट को, सिंपल सा था, राइट। इसका मतलब मैं क्या कह रहा हूँ कि जो ऐप जेएस है ये, इसके अंदर जो चाइल्ड यूज़ हो रहा है, ये चाइल्ड तभी तड़पेगा जब इस पे जो पास की गई है प्रॉपर्टी वो चेंज हो। यहाँ पे तो फॉल्स है, चेंज हो ही नहीं रहा हर बार। तो अगर लेट से मैं यहाँ पर हर बार चेंज करूँ, एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ पे ये पास कर दूँ जो मैं उस स्टेट का वैल्यू है इस टेक्स्ट शो, यानी कि बार बार प्रॉप्स चेंज होगा। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, हम यहाँ पे सर्कमस्टेंसेस क्या बता रहे हैं या फिर हम यहाँ पे जो सिनेरियो है क्या बोल रहे हैं कि हमारे चाइल्ड तभी चेंज होना चाहिए जब इसके ऊपर जो प्रॉप्स है वो चेंज हो, यहाँ पे तो फॉल्स है। अभी मैं इसको अगर रिफ्रेश करूँ तो आप देख सकते हैं कि फर्स्ट टाइम तो हमारा कंपोनेंट रन होना ही चाहिए, चाहे कितना भी नेस्टेड हो, कितने भी हो, राइट। लेकिन अब मैं अगर टॉगल करूँगा तो आप देख सकते हैं कि सिर्फ ऐप कंपोनेंट ही रन हो रहा है बार बार, इसके नीचे जो चाइल्ड कंपोनेंट थी ऐप के अंदर वो अब रन नहीं हो रहा, ठीक है। अब जब चाइल्ड कंपोनेंट बार बार रन नहीं हो रहा है तो फिर चाइल्ड कंपोनेंट के अंदर जो ग्रैंड चाइल्ड है ये भी रन नहीं हो रहा, राइट, जो यहाँ पे कंसोल लॉग है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ से मैंने तार ही काट दिया, यानी ये जो यहाँ से मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया, अब ये आगे जाएगा ही नहीं, सिर्फ यहाँ बटन क्लिक करो यही यही ब्रांच बस तड़पेगा, राइट। मतलब ये अच्छी बात है ना कि हमने डिस्कनेक्ट कर दिया और हम कंपोनेंट को बचा रहे बार बार रेंडर होने से। ये ऐसा ही इसलिए हो रहा है क्योंकि चाइल्ड में जो चीज़ें जा रही है हमेशा स्टैटिक जा रही है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं अगर मैं इसके अंदर जाऊँगा, ठीक है, अगर मैं चाइल्ड में वापस जाऊँगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ ऐसा हो रहा है। यहाँ पर React Memo क्या करता है, React Memo अपने मेमोरी में कुछ ना कुछ करता है। क्या करता है, जैसे React Memo ने चाइल्ड के लिए कुछ रखा मेमोरी में, ठीक है, ये दो चीज़ रखा, एक रखता है प्रीवियस, ठीक है, प्रीवियस वैल्यू, और एक करेंट जो पास हो रहा है। अब प्रीवियस भी था फॉल्स, करेंट भी फॉल्स आ रहा है। जब ये दोनों सेम है यानी कोई चेंजेस ही नहीं हुई तो ये चाइल्ड को क्यों रेंडर करेगा, है ना। और सेम जब यही रेंडर नहीं हो रहा है तो फिर इसके नीचे वाला चाइल्ड क्यों रेंडर होगा, यानी जो इसके अंदर यूज़ कर रहे हैं। तो बेसिकली यहाँ पे ऐसे ही चेक हुआ कुछ, है ना, कि मतलब जो प्रॉप्स के ऊपर कुछ ऐसा कि प्रीवियस वेल जो भी था आपका इस शोन अगर इक्वल इक्वल टू है तो ही आप क्या करो, अगर ये प्रॉप्स के ऊपर इस शोन अगर इक्वल इक्वल टू है तभी आप रीरन करो, ठीक है, ये कुछ कंडीशन होगा ऐसा कुछ, है ना। इसीलिए ये अभी रन नहीं हुआ क्योंकि मैच बेसिकली क्या अगर इक्वल नहीं है तो, सॉरी ये क्या, अगर ये इक्वल नहीं है तो रन होना है, यानी कि कुछ अलग डेटा आया है। लेकिन जब डेटा ही सेम आया तो क्यों रेंडर करना, है ना। तो यहाँ पे वही हो रहा है क्योंकि जब तक अगर दोनों प्रीवियस और करंट डेटा सेम है तो no re rendering, right, sorry rerun नहीं होगा कंपोनेंट। तो ये क्लियर है। अब आप पूछोगे कि क्या इसको हर जगह यूज़ करना है? हाँ, आप हर जगह भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन सेंस बनना चाहिए। अब जहाँ पे ऑलरेडी आपको पता है कि प्रॉप्स वहाँ चेंज होने ही वाले हैं, ठीक है, तो वहाँ पे चेंज, वहाँ पे React Memo यूज़ करके कोई फ़ायदा नहीं, राइट। बेसिकली ये हेल्प कब करता है, जब आपके पास बहुत सारा नेस्टेड कंपोनेंट्स हो, राइट, और वहाँ पे कोई इम्पैक्ट या फिर कोई चीज़ चाहिए नहीं है बाहर से, वो जैसा है वैसा ही चीज़ ओनली मतलब रहना चाहिए, ठीक है। तो उस केस में आप क्या करते हो, React Memo यूज़ करते हो, यानी कि आपको पता है कि हर बार सेम डेटा के लिए हमको रेंडर नहीं करना, अगर डेटा कुछ अलग है तभी रेंडर करोगे, है ना। एट द एंड ये क्या है, ये फंक्शन ही तो है, हम नहीं रन करते, JavaScript रन करता है। इसीलिए यहाँ पे क्या जितनी बार भी रन होगी या फॉल्स ही पास करते हो, तो इसको पता है कि जो आप पास कर रहे हो वो चीज़ वही है, क्योंकि मेमोरी में ऑलरेडी सेव कर रखा है इसने। सो बेसिकली यहाँ पे मेमो क्या बोलता है? मेमो बस यही बोलता है कि जो भी प्रॉप्स की वैल्यू आ रही है, नई वैल्यू, उसको चेक करो क्या वो सेम है प्रीवियस वैल्यू से। सेम है तो फिर कुछ नहीं करना, सेम नहीं है तो हाँ चीज़ें दिखानी है, रेंड इसको रीरन करो, है ना। तो अब यहाँ पे ऐसा है कि हर जगह आप React Memo भी यूज़ करने लगे तो बात यह है कि एक जगह आप क्या कर रहे हो, री रेंडरिंग से बचा रहे हो, सॉरी रीरन से बचा रहे हो। मेमो यूज़ करके हम क्या कर रहे हैं, हम बेसिकली फंक्शन को रीरन से बचा रहे हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे दो चीज़ है, एक रीरन और दूसरा है मेमो। मेमो बेसिकली क्या कर रहा है, कंपैरिजन कर रहा है प्रीवियस से और ओल्ड से, है ना, सॉरी प्रीवियस से और न्यू से, यानी ओल्ड और न्यू से वैल्यू से कंपेयर करता है। तो या फिर कंपोनेंट को रीरन करो या फिर आप कंपैरिजन करो। अब ऐसा तो नहीं कह सकते कि दोनों में से कौन सा कॉस्टली है। हर जगह मेमो, मेमो यूज़ करोगे तो बहुत सारा कंपैरिजन हो जाएगा, ये भी एक प्रोसेस कॉस्टली हो जाएगी, राइट। और हर जगह आप रीरन करने लगो तो ये भी कॉस्टली है। तो ऐसा नहीं बोल सकते कि कौन सा इफेक्टिव है, because ये डिपेंड करता है कि आपका, अ, कित कंपोनेंट, आपके, अ, कंपोनेंट ट्री में कितने कंपोनेंट्स हैं नेस्टेड, राइट, कितने मतलब कि उसके कंपोनेंट नेस्टेड हैं, या फिर कितने उसमें लॉजिक लिखी हुई है, कितने उसमें लाइंस ऑफ कोड है जो बार बार रन हो सकते हैं, कितने फंक्शंस हैं। तो बहुत सारा चीज़ सिनेरियो है, इसलिए कौन बेहतर है नहीं बोल सकते। लेकिन आपको जब पता है कि अगर, अ, इस कंपोनेंट के ऊपर मुझे तभी इसको रेंडर कर रीरन करना है जब कुछ नया चेंज आए, नहीं तो वैसे ही रखना है, ठीक है। तो उस केस में इसको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं, इसको आप मेमो यूज़ कर सकते हो, है ना। अब अगर मैं ऐसा देखूं कि मेरे पास ऐप जेएस के अंदर बटन जो है कस्टम कंपोनेंट है, ठीक है। अब इसके ऊपर जो ऑन क्लिक है, ठीक है, टॉगलर, अ, टॉ-, टॉगल हैंडलर है, राइट, जो मैं पास कर रहा हूँ। तो क्या बटन के ऊपर मेमो यूज़ करने से ही रहेगा? क्योंकि यहाँ पे तो आप देख सकते हो जो ऐप जेएस के अंदर मैं बटन यूज़ कर रहा हूँ, इस पर तो मैं कुछ डेटा पास नहीं कर रहा, सिर्फ एक हैंडलर है। तो अगर मैं बटन के ऊपर लेट से पा-, अ, मेमो यूज़ करता हूँ, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, इंपोर्ट कर लेता हूँ, इंपोर्ट रिएक्ट कर लेता हूँ यहाँ से, और मैं क्या करूँगा, रिएक्ट डॉट मेमो, ठीक है, और मैं इसको रैप कर दूंगा बटन को। अब एक बार चेक करते हैं कि बटन रेंडर होती है कि नहीं। तो मैं कंसोल लॉग करता लिखता बटन री रनिंग, ठीक है, ऐसे मैं बटन रनिंग ऐसे मैं लिख लेता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा, रिफ्रेश क्लियर करते रिफ्रेश करते, अब आप देखोगे कि ऐप कंपोनेंट फर्स्ट टाइम तो सारी चीज़ रन होनी चाहिए, राइट। अब मैं टॉगल कर रहा हूँ दोबारा, ठीक है, या फिर मैं क्लियर करता हूँ दोबारा ऐसे प्रिंट करता हूँ। आप देख रहे हो कि यहाँ बटन बार बार रेंडर हो रही है, रीरन हो रही है, राइट। बटन बार बार रीरन क्यों हो रहा है? आप देखो, आप बोलोगे कि भाई आप तो बोले थे कि अगर इसके ऊपर अगर जो भी प्रॉप्स पास कर रहे हो अगर वो चेंज होता है तो, ठीक है। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न सिंपल है।
ये ऐप कंपोनेंट जो है एट द एंड क्या है, फंक्शन है। तो ऐप कंपोनेंट जितने बार रन करेगा उतने बार ये नई बार फंक्शन बनेगी। हर अगर यहाँ पे 50 फंक्शन होती तो 50 बार ये फंक्शन डिक्लेयर होता और इसमें वैल्यू आती, ठीक है। तो आपको पता है कि JavaScript में बेसिकली हम अगर हम बात करें तो दो तरह के डेटा होते हैं, एक प्रिमिटिव, राइट, एक प्रिमिटिव होते हैं और एक रेफरेंस टाइप होते हैं जिसको नॉन प्रिमिटिव बोलते हो। ये कैसा होता है, जैसे फॉल्स हो गया, स्ट्रिंग हो गया, नंबर हो गया, और ये कैसा है, फंक्शन, ठीक है, ऑब्जेक्ट या फिर एरे, ये सारे चीज़ रेफरेंस टाइप में आते हैं। तो आपको पता है कि फॉल्स आप कंपेयर अगर करोगे, जैसे अगर मैं डेवलपर टूल में गया और मैं यहाँ पर स्ट्रिंग फॉल्स को कंपेयर करता हूँ, क्या फॉल्स फॉल्स सेम है, इवन दो ये फॉल्स नया वैल्यू है, ये भी नया वैल्यू है, लेकिन दोनों सेम है, ट्रू बोलते हैं, राइट, यानी कि इसके लिए सेम है। अगर मैं three equal equal to three करूँ, आप देखोगे तो ये ट्रू बताएगा। क्यों? क्योंकि ये थ्री इवन दो नया वैल्यू, इवन दो ये नया वैल्यू है, लेकिन ये यहाँ पे प्रिमिटिव में ये ट्रू निकलता है क्योंकि दोनों सेम है, राइट। लेकिन वही रेफरेंस टाइप में अगर बोलूँ कि one comma two comma three है, ठीक है, और इवन दो देखने में सेम है, आपको ऑलरेडी पता है, राइट, इसके बारे में, फिर भी ये फॉल्स बताएगा। क्यों? क्योंकि ये रेफरेंस टाइप है, इसका कोई पॉइंटर सेव होता है मेमोरी में, और हर बार आप जितने बार ये क्रिएट करोगे उतने बार नई नई लोकेशन पे ये बनता है पॉइंटर, राइट, सेट हो जाती है, यानी कि ये बार बार उतने बार रेफरेंस क्रिएट होता है। इसीलिए जब भी यहाँ पर ये जो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो ऑन क्लिक बटन के अंदर जो ऑन क्लिक आ रही है वो किसको पॉइंट कर रहा है, फंक्शन को, राइट। इवन दो फंक्शन कैसा है, पॉइंटर, राइट। अगर मैं यहाँ पे दिखाऊं, अगर मैं फंक्शन लिखता हूँ, ठीक है, टी, अगर लेट्स से मैं स्टोर करता हूँ वेर एक्स पे एक फंक्शन है, ठीक है, ये जिसका नाम है टी दे रहा, ठीक है, वेर वाई पर एक फंक्शन है, सॉरी, और अभी मैं अगर इसको कंपेयर करूँ एक्स इक्वल इक्वल टू मैं अगर फंक्शन टी, ठीक है, ये कंपेयर करूँ तो यहाँ पे क्या आएगी, फॉल्स आएगी। इवन दो एक्स में भी वही फंक्शन है, इसमें भी वही फंक्शन है, लेकिन ये फॉल्स आएगी। क्यों? क्योंकि फंक्शन का टाइप क्या होता है, रेफरेंस, यानी कि जितने बार ये ऐप कंपोनेंट रन होगा, मतलब रिएक्ट रन करेगा, ये JavaScript का पार्ट है, रिएक्ट का पार्ट नहीं है, उतने बार यहाँ पर टॉगलर हैंडलर के लिए जो पॉइंटर यहाँ पे जाएगी, ये बटन के अंदर ऑन क्लिक के अंदर जो वैल्यू आएगी यहाँ पर, ये प्रॉप्स डॉट ऑन क्लिक हमेशा नया आएगा। यानी कि यहाँ पर अगर आप बोलोगे props dot previous dot on click, यहाँ पर ये कभी इक्वल टू नहीं होगी, यहाँ पर प्रॉप्स डॉट ऑन क्लिक, ये कभी भी इक्वल नहीं होगी, नॉट कभी भी। क्यों? क्योंकि हर बार यहाँ पे रेफरेंस आएगा, है ना। इसीलिए जो प्रीवियस वैल्यू आई थी ऑन क्लिक के पास वो है ही नहीं, इस बार ऑन क्लिक को जो मिला है वो नया वैल्यू आया है, राइट। इसीलिए दोनों डिफरेंट है। लेकिन ऐप जेएस के अंदर जो हम स्टैट फॉल्स पास कर रहे हैं तो आपको पता है अगर प्रीवियस वैल्यू फॉल्स है और नई वैल्यू फॉल्स है तो भी ट्रू हो जाएगी, यानी कि दोनों सेम ही है। लेकिन अगर प्रीवियस वैल्यू सेम फंक्शन है और अभी नया वैल्यू भी सेम फंक्शन जा रहा है तो फॉल्स है, क्योंकि इसका ये काइंड ऑफ पॉइंटर होल्ड करता है, राइट, रेफरेंस टाइप है डेटा। इसका मतलब ये है कि जितने बार इवन दो आप React Memo यहाँ पे यूज़ भी कर लो, ठीक है, बटन के ऊपर, ठीक है, लेकिन फिर भी रन करेगा, क्योंकि हर बार जो प्रॉप्स की वैल्यू आने वाली है ऑन क्लिक हमेशा अलग आएगी, क्योंकि ऑन क्लिक के पास जो प्रीवियस वैल्यू थी वो फंक्शन ही थी, लेकिन उसका पॉइंटर अलग था, है ना, यानी मेमोरी में लेट्स से रेफरेंस होल्ड करती है, राइट, यानी कि इसका एक्स वन टू थ्री था, ये फंक्शन था, अब जो नहीं बनेगा उसका लेट्स से टू थ्री फोर आ जाएगा, ये भी दोनों फंक्शन सेम ही है। तो क्या ये लोकेशन सेम है? नहीं, क्योंकि ये फंक्शन होल्ड करता है, कैसे स्टोर होता है, एज ए लोकेशन स्टोर होता है, राइट, रेफरेंस टाइप मेमोरी में। लेकिन इससे भी मतलब रिएक्ट, रिएक्ट जो है हाईली ऑप्टिमाइज्ड है, जैसा हम जानते हैं, जैसा कि इसके लिए सोल्यूशन निकला React Memo यूज़ करके हम बचा पा रहे हैं, उसी तरह हम इसको भी बचा सकते हैं। यानी कि हम चाहे तो ये जो टॉगल हैंडलर है, हम चाहे तो एक ही बार क्रिएट होने दें, बार बार जैसे आप कंपोनेंट रन होगी तो उतने बार ये क्रिएट होगा। तो हम चाहे तो इसको भी, ये भी यहाँ भी रोक सकते हैं, हम इसका भी सोल्यूशन लेके आ सकते हैं, रिएक्ट में इसका भी सोल्यूशन है जो आगे देखने वाले। लेकिन अभी के लिए हमने क्या समझा, मेमो यूज़ करके आप क्या करते हो, जो आप चेक करते हो उस कंपोनेंट के लिए कि प्रीवियस वैल्यू क्या थी और जो करंट वैल्यू क्या आ रही है उसको कंपेयर करते हो, है ना। अगर वैल्यू चेंज हो तो ये रेंडर होता है, या सॉरी रीरन होता है, ठीक है, या रेंडर होता है, आप जो बोलना चाहो। सो, मिलते हैं अगली वीडियो में, थैंक यू सो मच।